नमस्कार दोस्तों जैशिव शंकर हरहर महादेव आपके किस्मत का सितारा अब चमकने वाला है जी हां दोस्तों दिन बहुती कम रहे गए हैं इसलिए आप से निवेदन है कि आज की जानकारी को आप शुरू से लेकर अंतक देखें दोस्तों आपको बता दें कि जो आज हम बात बताने वाले हैं इससे आपको अपनी बात आखो पर फिश्वास नहीं होगा दोस्तों इन तीन दिनों में बहुती बड़ी खुशी का धमाका होने जा रहा है जी हां दोस्तों बता दें यह धमाका जो आपने शायद कभी सपने मे भी नहीं सोचा होगा ऐसे बड़े कंड आप लोगों के जीवन में खुशियों का कारण बढ़ने वाले हैं याद रखें दोस्तो ऐसी चीजें आप लोगों के सामने आ जाती हैं जिसको आप पहचान नहीं पाते हैं इसलिए हम आपको कुछ ऐसी समस्याओं के बारे में बतान आते हैं आपको बता दे कि मुसीबत और परिशानियों से आप यदी डर रही हैं दोस्तों और आप इनसे बाहर नहीं निकल पा रहे हो और इन मुसीबतों से बाहर निकलने का पूरा प्रयाज भी आप करते हैं तो दोस्तों आप और भी जादा फस्ते चले जा रहे हैं आप आपको बता दे कि एक मुसीबत में आप फज जाते हैं तो उस मुसीबत से निकलने का रास्ता आपको नहीं मिलता है ताकि आप अपने जीवन में खुशियां दोबारा शुरू कर सकें आपको अभी भी अंदर से घुटन सी महसूस हो रही है और आपके परिशानी ये कब खतम होगा आखिर दोस्तो कब आपको खुशियां मिलने वाली है दोस्तो आप सभी को आज की इस बात से अबगत कराने वाले है कि अब आपका समय बदलने वाला है बोलेनात के आशिरवात से आपके जीवन में नए बदलाव होने वाले है और आपकी इन परिशानियों से मुक्त तो चलिए दोस्तों बिना देरी किये हुए वीडियो को प्रारंब करते हैं और जान लेते हैं अगले कुछ दिनों में आपकी कुछ खास साफधानियों के बारे में आपके जीवन में कैसे बड़े बदलाव होने वाले हैं दोस्तों बहुत कम समय में बड़ा लाब मिलेगा और दोस्तों पहले के रुके हुए काम भी आपके जल्दी जल्दी चलते रहेंगे लेकिन आप थोड़ा विजी रह सकते हैं खाली समय का पूरा आनंद उठाने के लिए आपको लोगों से दूर होकर अपने पसंदिदा काम करने चाहिए खयाली पुलाव ना बनाएं मकान आदी से सम्मद्दित कागजाद समहाल कर रखें तनाव रहने पर मोटिवेशनल प्रोग्राम लाब दायक रहेगा कारोवारिक मामलों में सिद्दस से अपने काम पर ध्यान दे दूजरूपर भरोसा करना उचित नहीं लाप के मार और अधिक प्रसस्त होंगे नौकरी पेशलोगों को अतरिक कारे भार की वज़ा से तनाव बना रहेगा घर की व्यवस्ता अच्छी रहेगी और आप लोगों को काफी खुशी मैसूस होगी प्रेम संबंदों में मजबूता बढ़ेगी इसके साथ ही दोस्तों पहले आपको विशे संबंदित किसी भी कारे को करने की आवशकता है जानकारियों से थोड़ा बची के रहिए क्योंकि दोस्तों इसके साथ साथ कुछ गलत जानकारियां भी आपके हिसे आसकती है मैडिटीशन करने की आवशकता है ताकि जो आपके मन को काफी हलका महसूस करवा सकता है दोस्तों व्यवार और दिन चर्या में थोड़ा सुधार करने की आवशकता है अपने बच्चों की समस्या को सुल्धाने में आपका युगदान रहेगा इससे लोगों का मनुबल बढ़ेगा दोस्तों अपने कोई भी महत्पून बाते जादा लोगों के संक्षेयर ना करे परना कोई नजदी की व्यक्ती आप से धोका कर सकता है कई गती विदियों में व्यस्तिता के कारण आप बिजनिस में जादा वक्त नहीं दे पाएंगे इस समय कोई भी बड़ा बदलाव आप लोगों के लिए नुकसान दायक हो सकता है इसलिए अपने जिन जर्या में थोड़ा सोच समझ कर बदलाव करने की आवशकता है इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दू प्यार और प्रतीबा दोनों ही तरीके से आप लोग एक साथ बहुत अच्छे से चल सकते हैं अपने भविशी के बारे में सोच को खुरे रखें लेकिन अभी कोई योजना निश्चित ना करें क्योंकि दोस्तों समय के साथ ही चलते रहें ये आप लोगों के लिए काफी बैतर इस सिद्या उत्पन करेगा कुछ रचनात्मक करने के लिए आप दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें किसी करीबी रिशेदार की मदद से आज आप अपने कारोबारों में अच्छा काम कर सकते हैं इसके साथ आर्थिक लाब भी हो सकता है मानसिक तनाव में कुछ गिरावट आएगी जिसकी वज़ा से परिवार और मित्र के लिए वक्त नहीं निकाल पा रहे थे वे आज आपको निकालने का मौका मिल जाएगा बेवजा रिश्टों पे शक करना रिश्टों को खराब करने का काम कर सकता है आपको भी अपने प्रेमी पर शक नहीं करना चाहिए यदि किसी बात को लेकर मन में उतार चड़ाव है तो साथ बार बैट कर बाते करें ये आप लोगों के लिए किसी भी निशकर तक पहुँचने के लिए काफी मददगार साबित रहेगा आईटी से जुड़े लोगों को अपना जोहर दिखाने का मौका मिल सकता है आपको कामयाभी पाने के लिए किवल काम पर एकागरचित होना चाहिए दोस्तो मैनद जोरो शोरो से करें इसका परिणाम आप लोगों को अवश्य मिलेगा अगर आपके पास हालाद थोड़े से डीले पड़े हुए है तो दोस्तो आप उसको भी मजबूती मिलने वाली है अगर आपके पास में हालाद से उभनने की दरन शक्ती इच्छा है तो कोई भी काम असंभव नहीं होता है किसी भी खुबसूरत याद के कारण आपके और आपके जीवन साती के बीच में अनबर रुख सकती है इसलिए वाद विवाद की हालाद पुराने ही छोड़ दीजिए प्यार, उमीद, सहनुबाती और आशावादी से आप लोगों को रचारात्मक स्वास्त के जरिये से आप काफी उत्साहित मैसुस करेंगे एक बार ये गुण आप अपने अंदर बसा लीजिए कि आप हर काम को सकारात्मक तरीके से कर सकते हैं धन आने से रुख सकता है आर्थिक मामलों में दोस्तों सुधार करने की आवशकता है साथी का सहयोग मिलेगा आपका प्रिये दिन बर आपको याद करने के लिए काफी बाते बना सकते हैं इसलिए ऐसी बहाने बाजियों से दूर ही रहें कारे शेत्र में भी आप खुद को खास मैसूस करेंगे प्यार पैसा परिवार से दूर होकर आज आप आनंद की तलाश में किसी अध्यात्मी गुरू से मिलने जा सकते हैं यूँ जो जीवन में हमेशा कुछ नया और रचनात्म करने की आप जो कोशेश करते हैं उसका आप लोगों को काफी सटीक फल आज मिलने वाला है दोस्तों इसके साथी दार्द का दर्द या पेट के दर्द की तकलीफ हो सकती है परिशानिया सामने खड़ी आ सकती है परन्तु आराम से आप लोगों को चिकित सक्की सलहा लेने की आवशकता है आपका बचाया धन आज आपके काम आ सकता है लेकिन इसके साथी इसके जाने पर भी आप लोगों को बड़ा ही दुख होने वाला है पारवारिक सदस्य या फिर जीवन साथी के साथ तनाप की वज़ा से आप काफी अनुभवी मैसूस कर सकते हैं दोस्तों इसके साथी प्यार के प्रती वाके बहुत गहरा दिश्टा जुड़ने वाला है आप अपने प्रिये जन के साथ में बाहर जाने का मौका भी मिल सकता है जो लोग अब तक किसी काम में वैस्ते थे वे आज अपने परिवार के लिए समय निकाल पाएंगे घर में किसी काम से लेकर के आप लोगों को विश्तदम दिन जर्या का सामना करना पड़ सकता है आपके जीवन साथी निरंतर आप लोगों के साथ खड़े हैं किसी भी काम को करने के लिए आप लोगों का सकारात्मक रवय या उन लोगों के लिए काफी बहतर इस सिद्धिय उत्पन करने वाला है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपने अभी दख चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके बल आइकन ज़रूर दबाईएगा। तकि आने वाली नॉलेजिवल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई और अंतक चुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।